अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ टेंथ क्लास के उर्दू के दरख्शा के किताब से चैप्टर नंबर 35 और चैप्टर नंबर 36। यानी कि आज के इस वीडियो में हम लोग दो चैप्टर को कंप्लीट करेंगे पिछले वाले वीडियो की तरह। पिछले वाले वीडियो में भी तो हम लोग दो चैप्टर कंप्लीट किए ना, चैप्टर नंबर 33 और चैप्टर नंबर 34। तो इस वीडियो में हम लोग 35 और 36 कंप्लीट करेंगे, क्योंकि आप लोगों का उर्दू का दरख्शा का बुक बहुत जल्द कंप्लीट होने वाला है, ख़त्म होने के कगार पर है। देखिए आप लोग के उर्दू के दरख्शा के बुक में जो है ना टोटल 38 चैप्टर है। कितने चैप्टर है? 38, जिसमें से हम लोग आज के इस वीडियो में 36 चैप्टर तक कंप्लीट कर लेंगे। ठीक, बचा दो चैप्टर, उसको भी निपटा लेंगे। तो जो स्टूडेंट चैप्टर वाइज पढ़ते आ रहे हैं, वन बाई वन करके चैप्टर में आप लोग को पढ़ा रही हूँ ना, तो जो स्टूडेंट चैप्टर वाइज पढ़ते चले आ रहे हैं उनके लिए तो ये सबसे बड़ी खुशी की बात होगी कि उर्दू के दरख्शा का बुक जो है वो कंप्लीट होने वाला है। ठीक, उसके बाद से इन दोनों चैप्टर को अच्छे से पढ़कर हम लोग उर्दू का दरख्शा का बुक कंप्लीट करेंगे बहुत ही अच्छे तरीके से। और उसके बाद से क्वेश्चन आंसर होगा। क्वेश्चन आंसर कर लेने के बाद हम लोग रोशनी बुक स्टार्ट करेंगे, क्योंकि आप लोग जानते हैं रोशनी बुक से भी क्वेश्चन पूछता है। तो चलिए हम लोग चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं। तो ये जो दोनों चैप्टर है ये गज़ल है, आप लोग जानते हैं, और इन दोनों गज़ल के लेखक हैं, यानी कि इन दोनों चैप्टर के लेखक मुसन्निफ़ मुसन्निफ़ है irfan Siddique. इन दोनों गज़ल के मुसन्निफ़ कौन है? irfan Siddique. ठीक, तो सबसे पहले हम लोग irfan Siddique के बारे में पढ़ेंगे, फिर मैं आप लोगों को इन दोनों गज़लों का तशरीह करूँगी। तो देखिए irfan Siddique का जो रियल नेम है वो है इरफान अहमद सिद्दीकी। इरफान अहमद सिद्दीकी थोड़ा ये लंबा नाम हो जा रहा है, लोग जब इनको पुकारते थे ना तो उनको दिक्कत होती, इतना लंबा नाम कौन पुकारने जाएगा, इरफान अहमद सिद्दीकी। ठीक, तो लोग इनको सिर्फ irfan Siddique के नाम से पुकारने लगे, और इसीलिए भले इनका नाम था इरफान अहमद सिद्दीकी, लेकिन इस मशहूर किस नाम से हुए? irfan Siddique के नाम से। तो ये याद रखना है। ठीक, और पैदाइश की बात कर लें इनकी, तो 8 जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी को बदायूं में ये पैदा हुए थे, और इनका ताल्लुक़ था शेख सिद्दीकी ख़ानदान से। शेख सिद्दीकी ख़ानदान से इनका ताल्लुक़ था। पैदाइश बदायूं में हुई थी। यहाँ पर बदायूं याद रखिएगा कि क्वेश्चन पूछ देता है कि irfan Siddique की पैदाइश कहाँ हुई, और ऑप्शन में दिया रहता है बदायूं। तो यहाँ पर भी मैं आप लोगों को नोट कर रही हूँ, ये याद रखना है, और ये सन भी याद रखिएगा उन्नीस सौ उनतालीस। ठीक, आगे बढ़िए, इनके पिताजी यानी कि इनके वालिद का नाम था मौलवी सुलेमान अहमद सिद्दीकी हिलाली बदायूनी। देखिए कितना लंबा नाम है, मौलवी सुलेमान अहमद सिद्दीकी हिलाली बदायूनी। ये थे irfan Siddique के पिताजी यानी कि वालिद, जो कि पेशे से एक वकील थे और शेर व शायरी भी किया करते थे, यानी कि एक शायर भी थे। और उनका इंतकाल हो गया था उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी को। irfan Siddique के जो वालिद थे मौलवी सुलेमान अहमद सिद्दीकी, पूरा नाम लेने की क्या ज़रूरत है, इतना ही ले रही हूँ। मौलवी सुलेमान अहमद सिद्दीकी ये उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में इंतकाल कर गए, और ये पेशे से क्या थे? वकील थे। ये नहीं भूलना है, क्योंकि क्वेश्चन पूछ सकता है कि irfan Siddique के वालिद मौलवी सुलेमान अहमद सिद्दीकी पेशे से क्या थे? तो ऑप्शन में दिया रहेगा वकील, आप लोग को वकील टिक करना है। ठीक, आगे बढ़िए, इनके दादाजी का नाम था मौलवी इकराम अहमद शाद सिद्दीकी। क्या नाम था irfansiddique के दादाजी का? मौलवी इकराम अहमद शाद सिद्दीकी, जो कि इनके दादाजी भी क्या थे, एक शायर थे, शेर व शायरी भी किया करते थे और अपने वक्त के ये सर सैयद समझे जाते थे। देखिए, सर सैयद अहमद ख़ां वो थे जिन्होंने उर्दू को बढ़ावा देने के लिए अहम योगदान मतलब निभाया है और मतलब सर सैयद अहमद ख़ान ही थे जिन्होंने मुस्लिम यूनिवर्सिटी, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी खोला और लोगों को मोटिवेट किए उर्दू को सिखाने की, पढ़ाने लिखाने की, और उन्हीं के वजह से, सर सैयद अहमद ख़ां की वजह से ही सभी लोग जो है ना उर्दू को सीख पाए, बोल पाए। ठीक, तो ये सबसे मतलब अहम योगदान था सर सैयद अहमद ख़ां का उर्दू को आगे बढ़ाने की। ठीक, तो इनके दादाजी जो थे मौलवी इकराम अहमद शाद सिद्दीकी, जो कि शायर थे, वो अपने वक्त के, वो अपने वक्त के क्या समझे जाते थे, सर सैयद समझे जाते थे। ये क्वेश्चन पूछ दिया था एक बार में कि irfansiddique के दादा मौलवी इकराम अहमद शाद सिद्दीकी अपने वक्त के क्या समझे जाते थे, तो ऑप्शन में दिया था सर सैयद। अब पता नहीं जो स्टूडेंट गए थे एग्ज़ाम देने के लिए वो सर सैयद टिक किए कि नहीं, लेकिन आप लोग ज़रूर टिक करके आइएगा अगर इस तरह का क्वेश्चन पूछता है तो। ठीक, irfansiddique के भाई का नाम था नियाज़ सिद्दीकी। क्या नाम था? नियाज़ सिद्दीकी, जो कि इनके भाई भी क्या थे, एक शायर थे। देखिए, इनके पिताजी शायर, ये खुद शायर, इनके दादाजी शायर, इनके भाई भी शायर, मतलब सभी लोग क्या है, शेर व शायरी किए ही हैं। आगे बढ़े, इनकी शिक्षा की बात कर ले, पढ़ाई लिखाई की, तो उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में मैट्रिक, उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में इंटरमीडिएट यानी कि इंटर, और उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में बीए, उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में एमए, ये सारा पढ़ाई की है irfansiddique, matric, inter, BA, MA, उसके आगे भी पढ़ाई की है। देखिए, दिल्ली, दिल्ली से मास कम्युनिकेशन में इन्होंने डिप्लोमा भी हासिल किया है। मास कम्युनिकेशन में डिप्लोमा हासिल कर लिए तो उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में वो हुकूमत हिंद के इत्तलाआती सुरूस से वाबस्ता हो गए, यानी कि उन्नीस सौ बासठ में वो हुकूमत हिंद यानी कि भारतीय सरकार, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के इत्तलाआती सुरूस यानी कि इंफॉर्मेशन सर्विस में वो काम करने लगे, वहाँ पर जॉब करने लगे। फिर वहाँ से रिटायरमेंट के बाद वो दूसरा जगह भी जॉब किए थे, लेकिन लास्ट में, आखिर में उनका जो जॉब था वो था नायब प्रिंसिपल के ओहदे पर, यानी कि वाइस प्रिंसिपल के पोस्ट पर वो फायज़ हुए, उस पर जॉब करना शुरू किए। और उसके बाद से वहाँ से सबकदोशी के बाद वाइस प्रिंसिपल के पोस्ट से सबकदोशी यानी कि रिटायरमेंट के बाद वो लखनऊ में आ गए और लखनऊ, लखनऊ में आकर सुकून इख्तियार कर लिए, यानी कि वहाँ पर रहना शुरू कर दिए और ज़िंदगी भर के लिए मतलब लखनऊ में रहना, आ, अपना आवास, आप बोल सकते हैं निवास जो होता है, निवास स्थान इनका लखनऊ ही बन गया। ठीक है, वहीं पर रहना शुरू कर दिए। और इनका किताब का नाम है दरिया। याद रखिएगा, क्वेश्चन हो सकता है कि पूछ दे ऑब्जेक्टिव में, तो ये याद रखना है। Irfan Siddique के एक मजमुआ यानी कि किताब का क्या नाम है? दरिया। और इन्होंने कालिदास का संस्कृत ड्रामा, कालिदास का लिखा हुआ एक संस्कृत ड्रामा है जिसका नाम है मालविका अग्निमित्रम। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। कालिदास का एक संस्कृत ड्रामा है मालवी अग्निमित्रम का इन्होंने मालिका अग्निमित्र के नाम से यानी कि उन्वान से इन्होंने तर्जुमा किया है। देखिए Irfan Siddique जो है ना, इसको ज़रा अच्छा से समझिए। कालिदास का एक संस्कृत में लिखा हुआ ड्रामा है जिसका नाम है मालविका अग्निमित्रम। क्या नाम है उस ड्रामा का? मालविका अग्निमित्रम। तो इस संस्कृत ये ये जो मालविका अग्निमित्रम है ये ड्रामा है जो कि संस्कृत में लिखा गया है। अब इसको संस्कृत से उर्दू में ट्रांसलेट करने का, तर्जुमा करने का काम Irfan Siddique किए थे और जब उसको ट्रांसलेट किए, तर्जुमा किए, तो उसका नाम रख दिए मालिका और अग्निमित्र। ठीक, मालिका और अग्निमित्र के नाम से जो है ना Irfan Siddique इस ड्रामा को ट्रांसलेट किए थे, तर्जुमा किए थे। तो ये क्वेश्चन पूछ रहा था एक बार कि कालिदास का आ, संस्कृत ड्रामा मालविका अग्निमित्रम को Irfan Siddique ने किस उन्वान से, किस नाम से तर्जुमा किया? तो ऑप्शन में दिया था मालिका और अग्निमित्र, तो ये आप लोगों को लगाना है। ठीक, और बात कर ले इनकी इंतकाल की यानी कि मृत्यु की, तो 16 मार्च 2004 ईस्वी को Irfan Siddique की मौत हो गई थी ब्रेन ट्यूमर के मर्ज से, यानी कि ब्रेन में, उनके दिमाग में ट्यूमर बन गया था। देखिए ब्रेन ट्यूमर बहुत ही ख़तरनाक चीज़ होता है, इसका इलाज ही नहीं है, सारा बाल उल झड़ जाता है। ठीक है, तो इनके ब्रेन में ट्यूमर हो गया था, ब्रेन ट्यूमर की वजह से 16 मार्च 2004 ईस्वी को Irfan Siddique की मृत्यु हो गई। तो ये था Irfan Siddique के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोग को याद रखना है। अब चलिए मैं आप लोगों को दोनों गज़ल को वन बाई वन करके अच्छे तरीके से तशरीह करती हूँ। ठीक है, तो ये देखिए मैं बुक भी ले ली और सबसे पहले मैं आप लोगों को पहली गज़ल को पढ़कर उसका तशरीह करती हूँ, फिर दूसरी गज़ल को पढ़ूंगी। तो देखिए शुरुआत में लिखे हैं Irfan Siddique कि daste asaye moajjah gar भी उसी का है, गहरे समुद्रों में सफ़र भी उसी का है। यहाँ पर बोल रहे हैं Irfan Siddique कि मेरे हाथ में जो लाठी है और इस लाठी से जो भी कमाल होता है, ठीक, जो भी खेल दिखाया जाता है या फिर इस दुनिया में जो भी यूनिक चीज़ें हैं, जो अजूबा अजूबा चीज़ें हैं और जो लोग गहरे समुद्रों में सफ़र करते रहते हैं, आप लोग देखते हैं जो जहाज़ पानी में चलता है उस जहाज़ में हज़ारों लाखों लोग जो है ना सफ़र करते रहते हैं। तो ये जितना भी यूनिक चीज़ है इस दुनिया में वो सब किसका है? खुदा का है। वो खुदा का करिश्मा है, ये सारा चीज़ खुदा करवाता है, खुदा के कंट्रोल में है। ठीक, आप लोग सोचिए ना, जिस जहाज़ में हज़ारों लाखों लोग सफ़र करते हैं, जो समुद्र में चलती है जहाज़, तो हो सकता है कि उस समुद्र में वो जहाज़ डूब जाए और लाखों लोगों की मृत्यु हो जाए। तो ऐसा कभी होता है? ये सारा चीज़ किसके कंट्रोल में है? खुदा के कंट्रोल में है। तो ये पर बोला जा रहा है कि इस जित इस दुनिया में जितना भी अजूबा चीज़ है, हर चीज़।
किसका बनाया हुआ है? खुदा का बनाया हुआ है, उस पर खुदा का कंट्रोल होता है। तेरा यकीन सच है मेरी चश्मे एतबार, सब कुछ फसील शब के उधर भी उसी का है। यहाँ पर बोल रहे हैं कि ये जो मेरी आँखें हैं, मेरी आँखें जितनी भी चीज़ों को देख पा रही हैं और मैं जितनी भी चीज़ों को सोच पा रहा हूँ, मेरे मेरा विचार जितना है, मैं मेरी आंखें जितनी भी चीज़ों को देख पा रही है, उसको तो खुदा ने बनाया ही बनाया है। लेकिन जहाँ तक मेरी सोच नहीं जा सकती, जहाँ तक मेरी नज़रें नहीं देख सकती, वो भी सारा चीज़ किसने बनाया है? खुदा ने बनाया है। ठीक, बस अपना अपना फ़र्ज़ अदा कर रहे हैं लोग, वरना सना भी उसी की है, सर भी उसी का है। यहाँ पर बोल रहे हैं कि बस इस दुनिया में जितने भी लोग हैं वो अपना अपना फ़र्ज़ अदा कर रहे हैं, सही गलत में फ़र्क करके, ठीक, लेकिन बर्छी यानी कि तलवार भी उसी का है और सर भी उसी का है, चाहे तो वो तलवार किसी के सर पर भी गिर सकता है, किसी का भी सर कलम हो सकता है। तो तलवार और सर दोनों किसका है? खुदा का है। खुदा के कंट्रोल में हर चीज़ जो है ना खुदा का बनाया हुआ है। तेग सितम को जिसने अता की है मोहलतें, फरियाद कस्तगा में असर भी उसी का है। यहाँ पर बोल रहे हैं कि ये जो जुल्म की तलवार है, ये जो जुल्म की तलवार है जो किसी का भी सर कलम कर सकती है, इस तलवार में फुर्सत यानी कि मोहलत किसने अता फरमाई है? खुदा ने अता फरमाई है। अगर ऐसा नहीं होता तो ये जो तलवार है सभी का सर कलम कर देती। इस दुन-, इस दुनिया में जितने भी लोग हैं उसका, उन सभी लोगों का सर कलम हो जाता है, लेकिन उस तलवार में जो है ना मोहलत किसने अता फरमाई है? खुदा ने अता फरमाई है। और फरियाद कस्तगा में असर भी उसी का है। और जो लोग दुआएं मांगते हैं खुदा से, जो लोग खुदा से दुआ मांगते हैं, फरियाद करते हैं, तो उन दुआओं में असर डालने वाला भी कौन है? खुदा है। मंज़र में जितने रंग हैं नए रंग उसी के हैं, हैरानियों में ज़ौक़ नज़र भी उसी का है। यहाँ पर बोल रहे हैं कि इस मंज़र में, इस दुनिया में जितने भी रंग हैं और जितने मतलब ढेर सारे रंग हैं, वो सारा चीज़ किसका है? खुदा का है। और इस दुनिया में जितने भी हैरान कर देने वाली चीज़ें होती हैं, यूनिक चीज़, अजूबा चीज़ है, वो सारा चीज़ किसका बनाया हुआ है? खुदा का बनाया हुआ है। और कहा भी जाता है कि मुद्दई लाख चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। आप कितना भी लाख कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आपके चाहने या ना चाहने से कुछ नहीं होता है, वही होता है जो खुदा चाहता है, वो जो चाहता है वही करता है। खुदा की इजाज़त के बिना एक पत्ता भी हिल नहीं सकता है, एक पत्ता भी हिलता है खुदा की इजाज़त से। ठीक, तो ये सबसे बड़ी चीज़ है। मुजरिम हूँ और ख़राब जा में अमा नहीं, अब मैं कहाँ छिपूँ कि यह घर भी उसी का। यहाँ पर बोल रहे हैं कि मैं मुजरिम हूँ और मैं एक शांति जगह पर चला गया हूँ, एक वीरानी, जहाँ पर चारों तरफ वीरानी छाई हुई है, यानी कि शांति छाई हुई है, वहाँ पर भी मैं चला गया हूँ, लेकिन वहाँ पर भी मुझको कहाँ सुकून नहीं मिल रहा है, क्योंकि मैं जानता हूँ कि मैं मुजरिम हूँ और मुजरिम होकर मैं इस दुनिया के किसी भी कोने में क्यों ना छुप जाऊँ, ये सारा दुनिया किसका बनाया हुआ है? खुदा का बनाया हुआ है। मैं कहीं पर भी छुप जाऊँ, दुनिया के किसी भी कोने में छुप जाऊँ, लेकिन खुदा की नज़रों से कभी नहीं छुप सकता। खुद को चिराग राह गुज़र जानता हूँ मैं, लेकिन चिराग राह गुज़र भी उसी का है। यहाँ पर बोल रहे हैं कि खुद को, मैं अपने आप को चिराग राह गुज़र यानी कि रास्ते का चिराग समझता हूँ। इसका मतलब ये हुआ कि इस माध्यम से ये बताना चाह रहे irfansiddique कि ये जो मैं अपने आप को अपना समझता हूँ कि मैं हूँ, ये मैं, मैं नहीं हूँ, ये मैं खुदा का हूँ, खुदा का बनाया हुआ हूँ।
समझिए, ये बहुत बड़ी बात कही गई है। ये जो मैं अपने आप को अपना समझता हूँ कि मैं हूँ, मेरा बस चलेगा मुझ पर, ठीक है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। ये मैं भी जो हूँ ना खुदा का बनाया हूँ, मुझ पर भी खुदा का बस चलेगा, ठीक। खुदा चाहे तो मुझे अभी मार सकता है और खुदा चाहे तो अभी मार कर ज़िंदा भी कर सकता है, ठीक है। तो ये था आप लोगों का लास्ट लाइन, पहली गज़ल होती है कंप्लीट। अब दूसरी गज़ल को पढ़ देती हूँ मैं। देखिए, दूसरी गज़ल के शुरुआत में लिखे irfansiddique कि काम इस शिकवे तन्हाई से क्या चलता है, तू अकेला है कि दुनिया से जुदा चलता है। यहाँ पर irfansiddique उन लोगों के बारे में बात किए हैं जो लोग इस दुनिया में अकेले हैं, उनका कोई नहीं है, वो अकेले सारा काम को करते हैं, लेकिन फिर भी वो शिकवे शिकायत करते रहते हैं लोगों से कि मैं इस दुनिया में अकेला हूँ, मेरा कोई नहीं है, मुझे अकेला सारा काम करना पड़ता है, मतलब गिले शिकवे लोगों को सुनाते रहते हैं। तो उन्हीं लोगों के बारे में बात की irfansiddique कि भाई तुम इस दुनिया में तुम ही अकेले नहीं हो, तुम्हारे जैसे हज़ारों लोग हैं जिनका कोई अपना नहीं है, वो भी अकेले हैं, वो भी तन्हा है, लेकिन फिर भी वो अपने आप को कर ले रहे हैं। तो तुम अपना काम अकेले क्यों नहीं कर सकते? तुमको, तुम इतना क्यों शिकायत कर रहे हो? तुम भी अपना काम अकेले करो, गिले शिकवे सुनाने की क्या ज़रूरत है? इस दु-, इस दुनिया में तुम्हारे जैसे हज़ारों लोग हैं जो अपने काम को कर रहे हैं और तुम कर, तुम कर रहे हो तो तुम गिले शिकवे सुनाने लग रहे हो, अपने गम दर्द लोगों को सुनाने लग रहे हो, ठीक है। रंग आसान है पहचान लिए जाते हैं, देखने से कहीं खुशबू का पता चलता है। यहाँ पर बोल रहे हैं कि रंग आसान है, देखकर इंसान पहचान लेता है कि हाँ ये कौन सा रंग है। मान लीजिए मैं आप लोगों को फूल देती हूँ तो फूल को देखकर आप लोग पहचान लेंगे कि फूल जो है कौन से कलर का है। लेकिन अगर मैं बात करूँ खुशबू की, तो खुशबू क्या आप लोग देखकर पहचानेंगे? कभी नहीं। खुशबू देखकर कैसे पहचान सकते हैं, आपको सूंघना पड़ेगा। उसी तरह इस लाइन के माध्यम से irfansiddique यही बात बताने की कोशिश की है कि किसी भी इंसान को तो देखकर हम लोग ये पहचान सकते हैं कि उसका सूरत कैसा है, उसका पहनावा वगैरह कैसा है, लेकिन बात की जाए सीरत की, तो क्या उसकी सीरत को, उसकी खूबी को हम लोग देखकर पहचान सकते हैं? नहीं, उस इंसान को समझना पड़ेगा। उसकी सीरत को जानने के लिए, पहचानने के लिए मुझे उस, हमें उस इंसान को समझना पड़ेगा। तो वही बात की है इसमें कि किसी भी इंसान को उसके मतलब पहनावे से, चेहरे से नहीं आंकना चाहिए कि वो इंसान कैसा होगा। उस इंसान की खूबी देखिए कि उसमें क्या टैलेंट है, ठीक। लहर उठे कोई दिल में तो किनारे लग जाए, यह समुंदर है यहाँ हुक्म हवा चलता है। यहाँ पर बोल रहे हैं irfansiddique कि जब हमारे दिल में लहर उठता है ना, तो जितनी भी बाकी सारी जितनी भी चीज़ें होती हैं वो किनारे लग जाती हैं। जिस तरह समुद्र में लहर उठता है तो जितनी भी छोटी छोटी चीज़ें होती हैं समुद्र के किनारे मतलब किनारे लग जाती हैं। उसी तरह हमारे दिल में जब लहर उठता है तो जितनी भी छोटी छोटी बातें हैं, छोटी छोटी चीज़ें हैं, वो किनारे लग जाती हैं और सिर्फ लहर ही दिखाई देता है। यह समुद्र है, यहाँ हुक्म हवा चलता है, यानी कि यह समुद्र का लहर है जहाँ पर सिर्फ हवा का हुक्म चलता है। जिधर से हवा जाएगा उधर से समुद्र का लहर भी जाएगा, ठीक। पाँव में खाक खाक की जंजीर पड़ी है कब से, हम कहाँ चलते हैं नक्श कफ़े पा चलता है। यहाँ पर बोल रहे हैं कि पाँव में मेरे तो कब से जंजीर पड़ी हुई है, हम कहाँ चलते हैं, हमारा जो पाँव का निशान है वो चलता है। शहर दर शहर रवा है मेरी फरियाद की गूंज, मुझसे आगे मेरा रहवार सदा चलता है। यहाँ पर बोल रहे हैं कि मैं कुछ फरियाद कर रहा हूँ, मैं कुछ मांग रहा हूँ और मेरे जो ये फरियाद की गूंज है वो शहर दर शहर यानी कि एक शहर से दूसरे शहर तक सुनाई दे रही है और मैं पीछे पीछे चल रहा हूँ और मेरी जो फरियाद है वो आगे आगे चल रही है। इस खराबे में हो जाएगी दुनिया आबाद कि एक मामूर पशसीले बला चलता है। यहाँ पर बोल रहे हैं कि इस खराबे में भी दुनिया हो जाएगी आबाद। बोल रहे हैं कि ये जो दुनिया है आबाद है, एक दिन ये भी खंडर बन जाएगी, एक बलाओं का तूफ़ान आ जाएगा, बलाओं का तूफ़ान आएगा और वो बला, वो मुसीबतों का तूफ़ान इस दुनिया को खंडर बनाकर रख देगा, लेकिन फिर भी ये दुनिया दोबारा आबाद होगी। जिस तरह मान लीजिए एक ज़मीन होता है, वहाँ पर घर बनाया जाता है, घर बनाने के बाद कुछ सालों तक वो घर रहता है, उसके बाद से वो घर टूट फूट जाता है, खंडर बन जाता है, तो फिर उस घर को हटाकर फिर नया घर बनाया जाता है। इन द सेम वे यहाँ पर बोला जा रहा है कि ये जो दुनिया आबाद है, जहाँ पर हज़ारों लाखों लोग रहते हैं, लाखों लोग कहाँ, करोड़ों लोग, अरबों खरबों लोग रहते हैं, ठीक, इस दुनिया पर जो अरबों खरबों लोग रहते हैं, ये दुनिया जो आबाद है ये एक दिन खंडर बन जाएगी, बलाओं का, मुसीबतों का तूफान आएगा और इस दुनिया को खंडर बना देगा, लेकिन फिर ये दुनिया दोबारा आबाद होगी, नए सिरे से आबाद होगी। ठीक है, तो ये था आप लोग का लास्ट लाइन और दूसरी गज़ल भी हो गई आप लोग की कंप्लीट। कोई भी कंफ्यूजन हो इन दोनों गज़ल से, इन दोनों चैप्टर से या फिर मुसन्निफ़ से, आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। उसके बाद से आप लोग को सबसे ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। सब्सक्राइब कर लेने के बाद आप लोग को बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।